Congress नेता Rahul Gandhi का एक और खेल बिगड़ सकता है और Rahul Gandhi के हाथ से Modi सरकार एक और मुद्दा छीन सकती है। दर्शकों, Rahul Gandhi जो हमेशा से ये हल्ला करते हैं कि देश के साथ Agneeveer का बड़ा धोखा है, Rahul के हाथ से वो मुद्दा भी अब धीरे धीरे खिसकता जा रहा है। Rahul Gandhi देश के युवाओं को आक्रोशित करने के लिए हमेशा कहते रहते हैं कि Modi सरकार की सरकार Agneeveer के नाम पर उनसे बेहतर जीवन जीने का हक छीन रही है। दोस्तों, Rahul Gandhi लोगों को लगातार कह रहे थे कि Agneeveer से सेना का वर्गीकरण हो जाएगा, लेकिन जिस तरह की खबरें निकलकर सामने आ रही हैं उसको देखकर और सुनकर तो ऐसा ही लगता है कि Rahul के हाथ से भाजपा सरकार ने ये मुद्दा भी छीन लिया है। क्या है पूरी खबर, बताते हैं आपको इस रिपोर्ट में। देश के युवाओं के लिए एक बड़ी खबर आ रही है। सेना में जाने की तैयारी कर रहे अग्निवीरों को जल्द ही सरकार बड़ा तोहफा दे सकती है। खबर है कि चार साल की अवधि के बाद सेना में अग्निवीरों को बरकरार रखने की सीमा बढ़ाई जा सकती है। मौजूदा नियमों के हिसाब से पच्चीस फीसदी Agneeveer सेवा में बने रहते हैं। हालांकि इसे लेकर आधिकारिक तौर पर कोई भी जवाब नहीं आया है। इसके अलावा भी Agneeveer योजना में कई बदलाव हो सकते हैं। सरकार ने साल दो हज़ार बाईस में Agneeveer योजना का ऐलान किया था। रक्षा सूत्रों के हवाले में बताया गया है कि सरकार Agneeveer योजना में कुछ बदलावों की योजना बना रही है। इसके तहत ज्यादा Agneeveer सेना में रिटेन किए जाएंगे। साथ ही उनकी सैलरी में भी बदलाव हो सकता है। फिलहाल रक्षा मंत्रालय ने आधिकारिक बयान जारी नहीं किया है। कहा यह जा रहा है कि योजनाओं के लाभ और व्यवस्था में बेहतर करने के लिए बदलाव किए जा सकते हैं। रिपोर्ट में रक्षा मंत्रालय के वरिष्ठ अधिकारियों के हवाले से बताया गया है कि अग्निवीरों को सेवा में बनाए रखने की सीमा बढ़ाने के लिए चर्चाएं जारी हैं। इसके बाद चार साल की सेवा पूरी कर चुके ज्यादा Agneeveer सेना का हिस्सा बन सकेंगे। फिलहाल ये आंकड़ा पच्चीस फीसदी है। कहा जा रहा है कि सैन्य जानकारों का मानना है कि पच्चीस फीसदी रिटेन करने की सीमा पर्याप्त नहीं है। जमीन पर लड़ने की ताकत बनाए रखने पर चौथाई आंकड़े को रिटेन करने की संख्या बेहद कम है। उन्होंने कहा, सेना ने सिफारिश की है और चार सालों के बाद सेवा में बनाए रखे जाने वाले अग्निवीरों की संख्या बढ़ाकर पचास फीसदी की जानी चाहिए। खबर है कि सेना ने इस संबंध में सरकार के सामने अपनी सिफारिशें जमा कर दी हैं। इसे लेकर आंतरिक सर्वे भी किया जा रहा था। हालांकि शीर्ष रक्षा अधिकारियों का कहना है कि प्रक्रिया में कुछ समय लग सकता है। साल दो हज़ार बाईस में सरकार ने अग्निपथ योजना का ऐलान किया था। योजना के तहत चार साल के लिए अग्निवीरों को तीनों सैन्य सेवाओं, जल, थल और वायु में नियुक्ति की जानी थी। दोस्तों, समझने की जरूरत है कि Agneeveer इसीलिए लेकर आया गया था कि देश की सेना को आधुनिक और युवा बनाया जा सके, लेकिन विपक्ष ने तो यहाँ भी राजनीति घुसा दी, लेकिन सरकार ने बड़ी ही सहजता से विपक्ष को मात दे दी।
लगातार मिल रही हार से Congress नेता इतने परेशान हैं कि वो BJP को घेरने के लिए कुछ भी करने के लिए तैयार हैं। लेकिन अब Congress एक्सपोज होती जा रही है। Rahul Gandhi लाख कोशिश कर रहे हैं, लेकिन वो कुछ नहीं कर पा रहे हैं। ऐसे में Congress के नेता जो कर रहे हैं उससे Congress की काफ़ी फजीहत हो रही है।
दोस्तों, देश के भीतर Congress की पॉलिटिक्स को अब कोई भी सीरियस नहीं ले रहा है। सभी को पता है कि Congress का काम ही है कि आरोप लगाओ और देश को गुमराह करो। तमाम तरह के आरोप Congress लगाती रहती है। लगता है कि Congress ने ये काम फिक्स कर लिया है कि रात को एक गुमराह करने वाला टॉपिक ढूंढ लो और सुबह उठकर अकबर रोड के सफ़ेद दफ्तर के एसी हॉल से बैठकर लोगों को गुमराह करना शुरू कर दो। ऐसा तमाम होता रहा है। Congress को समझ नहीं आ रहा है कि किस तरह से राजनीति करे तो उसे फ़ायदा होगा। Congress को समझ नहीं आ रहा है कि किस तरह की राजनीति करे तो लोग उसका विश्वास करेंगे। तमाम तरह की अटकलबाजी के बीच में Congress ने देश के प्रतिष्ठित बैंकों में शुमार आईसीआईसीआई बैंक पर आरोप लगाया और उसमें सेबी प्रमुख को भी घेरा कि वो अभी तक वहां से सैलरी लेती हैं, लेकिन बैंक ने उसी समय Congress की पोल खोल दी। शेयर बाजार रेगुलेटर सेबी प्रमुख Madhavi Puri Buch के रिटायरमेंट के बावजूद आईसीआईसीआई बैंक से सैलरी लेने के आरोपों पर आईसीआईसीआई बैंक ने सफाई जारी की है। बैंक ने इन आरोपों का खंडन करते हुए रेगुलेटरी फाइलिंग में कहा, सेबी चेयरपर्सन को कोई सैलरी या ई-सॉप्स नहीं दिया गया है। स्टॉक एक्सचेंज पर रेगुलेटरी फाइलिंग में आईसीआईसीआई बैंक ने कहा, सेबी की चेयरपर्सन Madhavi Puri Buch को वेतन भुगतान का आरोप लगाने वाली मीडिया रिपोर्ट्स हमारे संज्ञान आई है। इस मामले में हम ये स्पष्ट करना चाहते हैं कि आईसीआईसीआई बैंक या इसकी समूह कंपनियों ने Madhavi Puri Buch के रिटायरमेंट के बाद न तो कोई वेतन दिया है और न तो कोई ई-सॉप्स जारी किया है। आईसीआईसीआई बैंक के मुताबिक Madhavi Puri Buch ने 31 अक्टूबर 2013 से अपने रिटायरमेंट का विकल्प चुना था। आईसीआईसीआई बैंक ने कहा, Madhavi Puri Buch को रिटायरमेंट के बाद किया गया सभी भुगतान उनके आईसीआईसीआई ग्रुप में नौकरी करने के दौरान किया गया है, जिसमें ई-सॉप्स और रिटायरमेंट बेनिफिट्स भी शामिल हैं। Congress ने प्रेस कॉन्फ्रेंस कर ये आरोप लगाया था कि Madhavi Puri Buch सेबी की फुल टाइम सदस्य बनने के बाद भी आईसीआईसीआई बैंक से वेतन लेती रही हैं, जो कि नियमों के खिलाफ है। Congress ने अपने आरोपों में कहा है कि 2017 में सेबी में सदस्य बनने के बाद Madhavi Puri Buch सेबी और बैंक दोनों से सैलरी लेती रही है। Congress ने Madhavi Puri Buch को सेबी चीफ बनाए जाने पर केंद्र सरकार पर भी हमला बोला था। दोस्तों, समझने की ज़रूरत है कि Congress ने जिस तरह से सेबी प्रमुख को घेरा है, उसे एक बात तो साफ है कि Congress देश के आर्थिक तंत्र को कहीं ना कहीं धूमिल कर ध्वस्त करना चाहती है। Congress के साथ कुछ भी अच्छा नहीं हो रहा है। Rahul Gandhi दावा कर रहे हैं कि उनके साथ लोग जुड़ रहे हैं, लेकिन Congress की सियासी ताकत क्या है, इसका अंदाज़ा अब Rahul Gandhi भी समझ रहे हैं।
इसीलिए तो वो अपनी पार्टी को बचाने के लिए दूसरे दलों के आगे हाथ फैला रहे हैं कि Congress कैसे भी करके अपनी इज्जत बचा पाए। लेकिन Congress के नेता ही Congress का खेल बिगाड़ रहे हैं। Congress के भीतर जबरदस्त कलह मची हुई है। पार्टी के बड़े नेता आपस में ही लड़ रहे हैं और एक दूसरे के खिलाफ सियासी चालें चल रहे हैं। दोस्तों, हरियाणा के भीतर सभी को पता है कि Congress की दो धुरी है। एक तरफ दिग्गज नेता Bhupendra Singh Hudda हैं तो वहीं दूसरी तरफ हरियाणा में दलितों की कथित ध्वजवाहक Kumari Sailja हैं और दोनों ही सत्ता के लिए ताल ठोक रहे हैं। एक तरफ Bhupendra Singh Hudda 10 जनपद को यह समझाने में लगे हैं कि हरियाणा में उनके बिना पार्टी की कोई बिसात नहीं है, तो दूसरी तरफ Kumari Sailja अलग से यात्रा निकाल कर ये साफ कह रही हैं कि जना आधार की कमी तो उनके पास भी नहीं है, तो वो कैसे कदम पीछे खींच लें। और आहे बगाहे कई जगह ये पोस्टर भी वायरल होते रहते हैं कि हरियाणा को दलित मुख्यमंत्री सिर्फ Congress ही दे सकती है। तमाम उठापटक के बाद Kumari Sailja का एक और बयान वायरल हो रहा है। एक अखबार को दिए इंटरव्यू में शैलजा कहती हैं कि पार्टी में सिर्फ हुड्डा की चलती है, ऐसी कोई बात नहीं है। लेकिन ये बात किसी से छुपी नहीं है कि किस तरह से शैलजा ने पार्टी पर दबाव बनाने का मौका नहीं छोड़ा, फिर चाहे वो अलग से यात्रा निकालनी हो या फिर अपने फेवरेट कैंडिडेट की लिस्ट पार्टी हाईकमान को भेजनी हो, हर जगह शैलजा ये बताने से नहीं चूकी हैं कि समय बदल चुका है और अब सिर्फ हुड्डा परिवार ही हरियाणा में Congress के भीतर Congress का राजनीति का केंद्र नहीं होगा, अब प्रतिद्वंदी भी है। Kumari Sailja BJP पर हमलावर होते हुए कहती हैं कि भाजपा ने 400 पार का हवा बनाया हुआ था, वो खत्म हो गया। हरियाणा में जो 10 साल में हुआ इन्हें पता लग गया, इसीलिए इन्होंने मुख्यमंत्री बदला। इसके बाद भी पार्टी को मुख्यमंत्री और प्रदेश अध्यक्ष के अलग-अलग सुर सुनने को मिल रहे हैं। इन लोगों में तालमेल की कमी है, ये क्या राज देंगे। Congress द्वारा लेट टिकट देने पर कहा कि हमारे यहाँ एक प्रोसेस है टिकट देने का, हमारा दल एक लोकतांत्रिक दल है, यहाँ हर काम का एक प्रोसेस की तरह होता है। स्क्रीनिंग कमेटी होती है जो ये तय करती है कि किसको टिकट मिले किसको नहीं। दोस्तों, समझने की ज़रूरत है कि Congress जिस तरह की अंतर्कलह से जूझ रही है उसको देखकर तो ऐसा ही लग रहा है कि Congress को धड़ेबंदी ने ही परेशान कर दिया है। राजस्थान में भी Congress इसी वजह से हारी थी कि वो जूतम पैजार में ही वहां फंस गई थी कि एक तरफ गहलोत थे और एक तरफ सचिन पायलट थे। इसी आपसी संघर्ष में राजस्थान में Congress फंसी और हार भी गई और ऐसा ही हाल लगता है कि हरियाणा में भी Congress को हार का सामना करना पड़ सकता है। हरियाणा में Congress हुड्डा और शैलजा गुटबाजी में बटी है, ऐसे में पार्टी की मुश्किलें बढ़ सकती हैं। ऐसे में सवाल है कि क्या इसलिए ही Rahul Gandhi चाहते हैं कि हरियाणा में Congress का आम आदमी पार्टी से गठबंधन हो जाए। एक तरफ तो Congress कह रही है कि हरियाणा में Congress की सरकार बनेगी, वहीं दूसरी तरफ Rahul Gandhi आपसे गठबंधन करना चाहते हैं। ऐसे में क्या Rahul समझ गए हैं कि हरियाणा में Congress मुश्किल में है?
दोस्तों, एक कहावत है कि बगावत करो तो सत्ता हासिल करो, लेकिन उद्धव ठाकरे के साथ तो खेल ही हो गया। उन्होंने ये मिथक पाल लिया था कि वो BJP से बगावत करेंगे तो हर जगह उनकी वाहवाही ही होगी। Congress और एनसीपी अविभाजित में उनकी पूछ बढ़ेगी। लेकिन दर्शकों, ऐसा हो नहीं पाया क्योंकि दर्शकों, उद्धव की हालत ऐसी हो गई है कि वो ना घर के रहे और ना ही घाट के। हर कोई या तो फिर उन्हें दुत्कार रहा है या फिर हीन नजरों से देख रहा है। Congress और एनसीपी शरद पवार ने उद्धव ठाकरे को साफ साफ समझा दिया है कि हरकत मत करो और जो मिल रहा है उसे चुपचाप ग्रहण कर लो। उद्धव ठाकरे को महाविकास ने साफ संदेश दे दिया है कि पहले चुनाव, फिर परिणाम और फिर घोषणा होगी। यानी कि जिस राजनीतिक स्वार्थ के लिए उद्धव ठाकरे ने BJP और अपनी राजनीतिक संस्कृति से बगावत की थी, उसका फल उन्हें यहाँ भी नहीं मिला। यानी कि न माया ही मिली और न ही राम मिले। दोस्तों की जैसा कि आप सभी जानते हैं कि उद्धव ठाकरे बीते करीब एक महीने से लगातार ये कह रहे हैं कि विधानसभा चुनाव से पहले हमें महाविकास अघाड़ी का मुख्यमंत्री का चेहरा तय होना चाहिए। ये बात वो जोर देकर कह रहे थे और उनका यहाँ तक कहना था कि सीएम फेस इस आधार पर तय नहीं होना चाहिए कि गठबंधन के किस दल को सबसे ज्यादा सीटें मिली हैं। उनका साफ इशारा था कि उद्धव सेना का सीएम पद पर दावा है और पहले ही उसके नेता का चेहरा बना दिया जाए। हालाँकि दोस्तों, शरद पवार और Congress की ओर से उनके इस रुख को तवज्जो नहीं दी गई। यहाँ तक कि शरद पवार जैसे वरिष्ठ नेता ने भी कहा है कि हम बिना चेहरे के ही उतरेंगे और पहला टारगेट एनडीए को सत्ता से बाहर करना है। अब Congress और शरद पवार के आगे उद्धव सेना भी झुकती दिख रही है। पार्टी नेता संजय राउत ने कहा कि महाराष्ट्र के आगामी विधानसभा चुनावों के लिए महाविकास अघाड़ी यानी एमवीए के मुख्यमंत्री पद के उम्मीदवार को लेकर बातचीत बाद में भी हो सकती है। इसीलिए क्योंकि पहला लक्ष्य राज्य में भ्रष्ट महायुति सरकार को हटाना है। उनकी टिप्पणी शरद पवार को उस बयान के एक दिन बाद आई है जिसमें उन्होंने कहा था कि एमवीए को मुख्यमंत्री पद का चेहरा घोषित करने की कोई आवश्यकता नहीं है। चुनावी परिणामों के बाद संख्या बल के आधार पर इसका निर्णय लिया जा सकता है। राउत ने कहा कि पवार साहब सौ फीसदी सही बोल रहे हैं। ये महायुति तीनों दलों की सरकार है, लेकिन महाराष्ट्र में एमवीए को बहुमत मिला है। हमारा पहला काम वर्तमान सरकार को हटाना है। हम बाद में किसी भी समय मुख्यमंत्री पद के बारे में बात कर सकते हैं। उनकी टिप्पणी के संकेत मिलते हैं कि उनकी पार्टी ने इस बात पर अपना रुख नरम कर लिया है कि राज्य में अगली सरकार कौन संभालेगा। पिछले महीने शिवसेना यूबीटी प्रमुख उद्धव ठाकरे ने सहयोगी दलों Congress और राकांपा शरद पवार से मुख्यमंत्री पद का चेहरा तय करने के लिए कहा था और इस शीर्ष पद के उम्मीदवार के लिए अपना समर्थन देने की बात भी कही थी। जिस तरह से उद्धव सेना ने अपने बयानों से यू टर्न लिया है, उससे एक बात तो साफ है कि जल्द ही महाराष्ट्र की राजनीति से उद्धव ठाकरे वनवास पर जा सकते हैं। वहीं ये बात भी कही जा रही है कि उद्धव ठाकरे Congress से नाराज हैं, इसीलिए भी उन्होंने Rahul Gandhi की रैली से दूरी बनाई है। Congress नेता Rahul Gandhi ने सांगली में Congress विधायक विश्वजीत कदम के दिवंगत पिता पतंगराव राम कदम की प्रतिमा का अनावरण किया और जनसभा को संबोधित किया। इस कार्यक्रम में महाविकास अघाड़ी में शामिल शिवसेना यूबीटी के प्रमुख उद्धव ठाकरे ने दूरी बना ली। शिवसेना यूबीटी का कोई अन्य नेता भी वहां पर नहीं गया।
वहीं इस कार्यक्रम में राष्ट्रवादी Congress पार्टी यानी एनसीपी प्रमुख शरद पवार, प्रदेश इकाई प्रमुख जयंत पाटिल, राज्य के वरिष्ठ Congress नेता मौजूद थे। Bureau report, OMH news.
और भी वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं।